हरे कृष्णा सभी को, आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम रेडी करने वाले हैं ये Straight Pant, जिसमें हम बॉटम में रेडी करेंगे कट वर्क वाली डिज़ाइन और इसी के साथ इसमें रहेगी हमारी साइड पॉकेट। तो बहुत ही आसान सी कटिंग और स्टिचिंग होगी। तो वीडियो को आप कम्प्लीटली वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर जो है हम आज रेडी करने वाले हैं pant. इसके ऊपर की जो शर्ट थी उसकी कटिंग और स्टिचिंग मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज जो है हम उसका बॉटम का रेडी करने वाले हैं, जिसमें मैंने Straight Pant रेडी की हुई है। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से लेस है और डेढ़ मीटर का फैब्रिक जो है मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, लगभग डेढ़ मीटर है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये मैंने फैब्रिक जो है ना अलग अलग कर लिया था, यानी कि फ्रंट और बैक पार्ट के लिए मैंने अलग अलग पहले से ही कर लिया था फैब्रिक, क्योंकि यहाँ पे फैब्रिक जो था वो कम था, तो मैंने पहले जो है इसका मेज़रमेंट चेक कर लिया था। यहाँ पर जो है इसकी लेंथ मैं ले रही हूँ फ्रंट पार्ट की, तो ये जो है यहाँ पे ऊपर वन इंच मैंने निकाल दिया है बेल्ट के लिए, और रेडी लेंथ हमारी थर्टी सेवन है, वन इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने ये थर्टी एट जो है यहाँ पे लेंथ रखी है विद मार्जिन। तो इस तरीके से ना मैंने फ्रंट और बैक पार्ट को अलग अलग कर लिया था। तो यहाँ पर जो मैंने वन इंच एक्स्ट्रा लिया है, हाफ इंच हमारा ऊपर चला जाएगा जब हम बेल्ट को अटैच करेंगे, और हाफ इंच हमारा जब डिज़ाइन हम ऐड करेंगे उस पर तो उसके लिए जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने वन इंच लिया था। तो ये जो है हमने जो फ्रंट पार्ट के लिए फैब्रिक को अलग किया था उसको मैंने यहाँ पे डबल फोल्ड किया हुआ है। फोल्डेड साइड मेरी तरफ है। अब यहाँ पर जो है हम सबसे पहले मेज़र करेंगे कमर का फोर पार्ट। तो कमर थर्टी है, जिसका फोर पार्ट मैंने लिया है साढ़े सात इंच यानी सेवन पॉइंट फाइव। इसके बाद मैंने इसमें ढाई इंच प्लेट के लिए लिया है और हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा और लिया है इसमें। तो मैंने यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है ना, वो मैंने इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ा सा फैब्रिक ना ठस जाता है, तो उसलिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा ले रखा था। तो आप ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इसके बाद मैंने आसन को मेज़र किया है। आसन मैंने यहाँ पे लिया है टेन इंच का। बेल्ट को मिला के देखेंगे तो ये हमारे ग्यारह इंच का आसन रहेगा। इस साइड जो है मैंने यहाँ पे ऊपर का सेम मेज़रमेंट लेके इस लाइन को मैंने स्ट्रेट किया है। अब ये वाली जो लाइन है इसको हम आगे बढ़ाएंगे और मैं यहाँ पे जो है दो इंच की यहाँ पे गोलाई दूंगी। तो इस तरीके से मैंने जो है यहाँ पर हमारा जो आसन है उस पर मैंने गोलाई दे दी है। अब ये जो लाइन है इसको पूरा मेज़र करेंगे तो ये लगभग साढ़े बारह के आसपास है। तो साढ़े बारह का हाफ जो है हम यहाँ पे बॉटम में मार्क करेंगे और हाफ मार्क करने के बाद जो हमारे यहाँ पे बॉटम की गोलाई है उसको हम यहाँ पे मेज़र करेंगे। तो टेन इंच है, मतलब हाफ में टेन इंच रहेगी। तो फाइव फाइव दोनों साइड मैंने मेज़र कर लिया है जो हमने सेंटर मार्किंग की थी उसके। इस तरीके से मेज़र करने के बाद जो है हम यहाँ पर इसको शेप दे देंगे। तो जिस तरीके से pant का शेप रहता है उस तरीके से जो है यहाँ पे हम इसको ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है आप फ्री हैंड से भी इसको शेप दे सकते हैं। मैंने जो है इस तरीके से शेप पट्टी का यूज़ किया है। और इस साइड से ना आपको इस तरीके से जो है यहाँ पे अंदर की तरफ मार्किंग कर लेनी है। तो ये जो है यहाँ पे कभी कभी बाहर की तरफ निकला रहता है, तो ये बिल्कुल स्ट्रेट रहे इसलिए आप जो है यहाँ पे शेप दे दीजिए। अब जो हमने मार्किंग की है उसी मार्किंग पे हम इसको कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको यहाँ पे कट करके रेडी कर लेंगे और इसी को रख के हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसकी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है।
अब यहाँ पे जो हमारा दूसरा वाला पार्ट था जो कि हमने बैक पार्ट के लिए निकाला था, तो वो मैंने जो है यहाँ पे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब इसके ऊपर जो हमने अभी फ्रंट पार्ट को कट किया था उसको रखेंगे। ऊपर की साइड से मैंने लगभग तीन इंच जो है यहाँ पे इसको नीचे रखा हुआ है। अब यहाँ पर सबसे पहले जो है हम यहाँ पे वन इंच की मार्किंग करेंगे और इस लाइन को स्ट्रेट करेंगे। तो ये मार्किंग जो है मैंने यहाँ पे बेल्ट के हिसाब से की है। अब इस साइड से मैं दो इंच ऊपर मार्क कर रही हूँ। अब यहाँ पर इस तरीके से स्केल की हेल्प से हम यहाँ पर इस मार्किंग को इस मार्किंग से मिला लेंगे। तो ये हमने जो है इस तरीके से तिरछी लाइन जो है यहाँ पे ड्रॉ कर ली है। अब इसी तरीके से हम जो आसन की मार्किंग है इसको भी हम दो इंच जो है बढ़ा लेंगे। तो सबसे पहले जो है हमने दो इंच की आसन की जो मार्किंग है उसको बढ़ाया है और उसके बाद जो है यहाँ पर हम दो इंच की ही गोलाई को मेज़र करेंगे। तो ये जो है हमने पूरा यहाँ पर दो इंच बढ़ा लिया है आगे की तरफ। अच्छा, इस साइड से मैं यहाँ पे डेढ़ इंच बढ़ाऊंगी, तो ये पूरा जो है डेढ़ इंच मैं बॉटम तक जो है इसको बढ़ाऊंगी। तो इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। तो बैक पार्ट की मार्किंग करने के बाद हमने जो है इसको यहाँ पे कर लिया है कट। तो ये हमारे फ्रंट और बैक पार्ट दोनों कट हो चुके हैं। अब ये जो है मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया है लाइनिंग के लिए। तो ये जो फैब्रिक है ये कॉटन का है, तो इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप लाइनिंग का यूज़ करें, बट ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो रहा था तो इस वजह से जो है मैं यहाँ पे लाइनिंग का यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने जो है यहाँ पे फ्रंट और बैक पार्ट दोनों की मैंने लाइनिंग जो है वो अलग अलग कट कर ली है। एंड यहाँ पर जो मैंने लाइनिंग की लेंथ रखी है ये मैंने रखी है लगभग सोलह इंच। तो मैंने पूरे में लाइनिंग यूज़ नहीं की है, केवल सोलह इंच तक की है। अब जो है हम यहाँ पे फ्रंट और बैक पार्ट दोनों को इस तरीके से अलग अलग करेंगे। अब यहाँ पर हम करेंगे पॉकेट की कटिंग। तो ये मैंने जो है यहाँ पे डबल फोल्ड किया है फैब्रिक को। पॉकेट की हम लेंथ रखेंगे यहाँ पे साढ़े बारह इंच। ऊपर की साइड जो चौड़ाई रहेगी वो रहेगी सिक्स इंच और नीचे की साइड जो चौड़ाई रहेगी वो एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे। अब इस तरीके से इन मार्किंग को हम मिला लेंगे एंड नीचे की साइड जो है हल्का सा मैं यहाँ पे शेप ड्रॉ करूँगी। अब जो मार्किंग की है उस मार्किंग पे कटिंग करेंगे। तो बहुत ही सिंपल है पॉकेट की कटिंग करना। तो ये हमारी पॉकेट की कटिंग कंप्लीट हुई। एंड यहाँ पर जो है मैंने इलास्टिक पट्टी और फ्रंट में जो हमारी बेल्ट आएगी वन इंच वाली उसके लिए पट्टी मैंने यहाँ पे कट कर ली है। तो कटिंग हमारी कंप्लीट होती है इस तरीके से। I hope आपको कटिंग समझ आ गई होगी। अब हम इस pant की स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो है फ्रंट पार्ट इस तरीके से ओपन करके रख लिया है। अब सबसे पहले जो हमारी लाइनिंग का फैब्रिक है इसको हम अटैच करेंगे। तो पहले जो है मैं दोनों फ्रंट पार्ट से लाइनिंग को अटैच कर लूँगी और उसके बाद जो बैक पार्ट है उससे भी लाइनिंग को अटैच कर लूँगी। तो लाइनिंग को हम नीचे की साइड से जॉइंट नहीं करेंगे, केवल हमें जो है साइड से सिलाई लगा के इसको अटैच करना है। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट है और ये हमारा बैक पार्ट है। अब यहाँ पर जो है इस तरीके से हमने लाइनिंग को अटैच कर लिया है।
दोनों में लाइनिंग को अटैच करने के बाद अब यहाँ पर हम फ्रंट और बैक पार्ट दोनों के आसन स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर जो है आसन पे मैं डबल स्टिच लगाऊंगी, यानी कि डबल सिलाई लगा के हम आसन को स्टिच करेंगे। कभी भी आप आसन की सिलाई लगाते हैं तो आप हमेशा उस पर डबल सिलाई ही लगाएं। तो ये जो है हमने आसन को स्टिच कर लिया है। अब इस तरीके से हम जो है इसको ओपन करेंगे एंड ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो फ्रंट पार्ट में हम प्लेट डालेंगे। इस तरीके से मैंने साइड का फैब्रिक जो है ये आसन तक फोल्ड किया है। तो ये हमारा सेंटर मिल गया हमें। अब यहाँ पे जितना आपने प्लेट के लिए एक्स्ट्रा लिया हो उस अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे प्लेट लगानी है। तो मैंने ये सवा इंच की प्लेट रखी है और लेंथ मैंने यहाँ पे सिक्स इंच रखी है। तो इस तरीके से हमने दोनों साइड की प्लेट जो है उसको डाल दिया है। प्लेट डालने के बाद अब हम यहाँ पे पॉकेट को अटैच करेंगे। तो पॉकेट जो है इस तरीके से मैंने सीधी वाली साइड रखी है। तो मैं यहाँ पे जो है एक साइड ही पॉकेट अटैच करूँगी, यानी कि सीधे हाथ पर। तो यहाँ पर इस तरीके से हम जो है जितना आपको ओपन रखना है वो आपको मेज़र करना है। तो मैं यहाँ पे सिक्स इंच ओपन रखूँगी। ऊपर से मैंने हाफ इंच छोड़ दिया है और सिक्स इंच को मेज़र किया है। अब उस साइड से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम ये छः इंच की सिलाई को लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप जो है साढ़े छः इंच भी रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद ये जो फैब्रिक है इसको हम पीछे की तरफ के लिए फ़ोल्ड करेंगे एंड जो इसके कॉर्नर्स हैं इनको अच्छे से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ना मैं नाखून की हेल्प से इसको अच्छे से किनारी जो होती है इसकी रेडी कर लेंगे हम। तो ये जो पूरा फैब्रिक है ना ये दिखना नहीं चाहिए, अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमारा बैक साइड फोल्ड हो जाए। तो आप यहाँ पे प्रेस भी लगा सकते हैं। तो मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। इसके बाद जो है मैं यहाँ पे सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करूँगी। तो ये जो है इस तरीके से फ्रंट साइड से हमने इसको रेडी कर लिया है। अब ये हम जो है इसको बैक साइड पलट लेंगे। तो ये हमारी पॉकेट ऐसे आने वाली है। अब नीचे की साइड जो है हमें सिलाई को लगाना है, तो इसको हम उल्टा करेंगे और उल्टी साइड से जो ये सिलाई है इसको पूरा हम कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरा जो है इसको हम बंद कर देंगे सिलाई लगा के। तो यहाँ पे मैंने सिलाई जो है इसको लगा लिया है। अब इस तरीके से हम इसको सीधी तरफ के लिए पलट लेंगे। तो ये जो है पॉकेट हमारी नीचे की साइड से स्टिच हो चुकी है। अच्छे से किनारी जो है इसको हम निकाल लेंगे। पूरा सेट होने के बाद अब जो है हम ये वाली सिलाई जो है इसको कंप्लीट करेंगे और ऊपर की साइड से भी हम पॉकेट को अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर जो है हमें ध्यान से सिलाई लगानी है, पॉकेट पर सिलाई नहीं लगनी चाहिए, अदरवाइज़ पॉकेट बंद हो जाएगी, फिर वहाँ से खुलेगी नहीं। इसी तरीके से ऊपर की जो सिलाई है उसको भी मैं लगा दूँगी ताकि पॉकेट हमारी एक जगह पे फिक्स हो जाए।
तो इस तरीके से हमने यहाँ पे पॉकेट को अटैच कर लिया। I hope आपको समझ आ गया होगा। पॉकेट रेडी होने के बाद अब यहाँ पर हम बेल्ट को रेडी करेंगे। तो ये मैंने जो है एक इंच चौड़ी पट्टी ली है जिससे हम इसको रेडी करेंगे। अब यहाँ पर मैंने इस तरीके से ये फैब्रिक लिया हुआ है जिससे हम बेल्ट पट्टी को रेडी करेंगे। तो ये डेढ़ इंच जो है डबल में है और सिंगल में तीन इंच है। अब जो हमने ये पट्टी ली है इसको इस तरीके से हम रखेंगे और यहाँ पर हाफ इंच फैब्रिक ऊपर की साइड का फोल्ड कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने जो है ये बेल्ट पट्टी को रेडी किया है। अब जिस साइड हमारा ये पेस्टिंग पेपर हमने यूज़ किया है वो साइड हमारी आएगी फ्रंट वाली तरफ और जिस साइड हमारा फैब्रिक है ये हमारी बैक साइड आएगी। तो फैब्रिक वाली साइड से हम जो है इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा plazo है उसको हमने उल्टा किया हुआ है और उल्टी साइड से हम जो है इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम इस पट्टी को अटैच करेंगे उल्टी साइड से। पट्टी को अटैच करने के बाद अब जो है हम इसको सीधी तरफ के लिए पलट लेंगे। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमारी एक इंच की बेल्ट यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पर बिल्कुल किनारे से जो है हमें इसको स्टिच करना है। तो बिल्कुल यहाँ पे जो हमारा ये लास्ट हो रहा है फैब्रिक का, बिल्कुल इसकी जड़ से हमें इसको सिलाई को लगाना है। तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पे ये इसको पूरा कंप्लीट करेंगे सिलाई को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है हमने बेल्ट को यहाँ पे रेडी कर लिया है। ये थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक था जो कि मैं कट कर दूँगी। तो ये जो मैंने बेल्ट यहाँ पे रेडी की है ये टोटल हमारा है यहाँ पे सोलह इंच, जिसमें पंद्रह इंच हमारी रेडी रहेगी। अब ये हमारा बैक पार्ट है जिसको हमने आसन से स्टिच कर लिया है। एंड ये हमने ली है यहाँ पे पट्टी जो कि यहाँ पे ढाई इंच चौड़ी है। अब इस पट्टी को हम सीधी साइड से अटैच करेंगे और उल्टी साइड को हमें इसको फोल्ड करना है। बेल्ट पट्टी हमने उल्टी साइड से सीधी तरफ को फोल्ड की थी एंड जो इलास्टिक पट्टी होती है इसको हम सीधी साइड से अटैच करते हैं और उल्टी तरफ के लिए फोल्ड कर देते हैं। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से पूरी पट्टी को मैंने अटैच कर लिया है। अब इस पट्टी को हम इस तरीके से बैक साइड के लिए फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पर जो है इस तरीके से मैंने ये इलास्टिक ली है। यहाँ पे हमारी जो फ्रंट में बेल्ट रेडी रहेगी वो रहेगी पंद्रह इंच, जिसमें से मैंने ढाई इंच माइनस किया है तो यहाँ पर हमें मिलेगा साढ़े बारह इंच। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक इंच ऐड किया है मार्जिन के लिए, क्योंकि हमें दोनों साइड से जो है दबाने के लिए मार्जिन चाहिए, तो इसलिए जो है मैं यहाँ पे इलास्टिक लूँगी साढ़े तेरह इंच का। ठीक है, तो हमारा रेडी यहाँ पे साढ़े बारह इंच रहेगा। इस तरीके से मैंने यहाँ पे मार्किंग कर ली है, कटिंग अभी नहीं करूँगी मैं। अब यहाँ पर जो हमने ये इलास्टिक पट्टी अटैच की है इसको हम यहाँ पे फोल्ड करके इस इलास्टिक को हम इसमें ऐड करेंगे। तो इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे एक फोल्डिंग लगाई है और यहाँ पर इस तरीके से हमें इसको फोल्ड करना है। सबसे पहले ये वाली जो सिलाई है लगा के मैं इसको फिक्स कर दूँगी ताकि इलास्टिक हमारी यहाँ पे अटैच रहे। और उसके बाद जो है हमें इसको फोल्ड करना है फैब्रिक को, और केवल हम फैब्रिक पे सिलाई लगाएंगे, इलास्टिक पे नहीं लगाएंगे। इस तरीके से हमें जो है पूरे में इसको अटैच करना है।
तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमने पूरे में सिलाई लगा ली है। अब जो इलास्टिक है हम उसको वहाँ तक खींच लेंगे जहाँ पे हमने मार्किंग की है और उसके बाद यहाँ पर इसको दोबारा से फिक्स करके स्टिच लगा लेंगे। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से मैंने इलास्टिक को पूरा स्टिच कर लिया था और ये जो है ये हमारा इस तरीके से बैक पार्ट यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब ये है हमारा फ्रंट पार्ट जो कि हमने पहले ही रेडी कर लिया था। अब बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रखेंगे बराबर करके। यहाँ पर जो दोनों साइड वाली जो सिलाई है पहले हमें वो लगानी है। तो ऊपर की कमर से स्टार्ट करेंगे और पूरा बॉटम तक लेके जाएंगे। दोनों साइड ही हमें सिलाई लगानी है। दोनों साइड की जब हम सिलाई लगा लेंगे उसके बाद ये जो है हमें पट्टी अटैच करनी है। तो ये वाली जो लेस है मैंने इसके टॉप पार्ट में भी यूज़ की थी, वही मैं बॉटम में भी कर रही हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम जो है यहाँ पे साइड की सिलाई उसको कंप्लीट करते हैं। तो दोनों को मैंने ऊपर से बिल्कुल बराबर करके पकड़ा है और यहाँ पर जो है पूरा स्टार्ट करेंगे सिलाई ऊपर से और पूरा बॉटम तक जो है हम इसको लेके जाएंगे। इसी तरीके से हमें दूसरी वाली साइड की भी सिलाई को कंप्लीट करना है। दोनों साइड की सिलाई कंप्लीट होने के बाद ये जो लेस है इसको हम अटैच करेंगे। तो ये जो है हमारी सिलाई आ रही थी उसके ऊपर मैं इसको अटैच करूँगी ताकि हमारी जो सिलाई है वो भी छुप जाएगी। तो इस तरीके से जो ये पट्टी है थोड़ी चौड़ी थी तो दोनों साइड जो है मैं इसकी सिलाई लगा के इसको अटैच करूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो लेस है ये अटैच हो चुकी है दोनों साइड से और इसको लगाने के बाद काफ़ी प्यारा लुक आया था इसका। अभी जो है हम बॉटम की डिज़ाइन को रेडी करेंगे। तो ये मैंने इस तरीके से पेस्टिंग पेपर लिया हुआ है जिसको हम यहाँ पे सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे जो हमें रेडी रखना है वो रखना है यहाँ पे नौ इंच। तो मैंने इस तरीके से मार्किंग कर ली है। एंड जो हम यहाँ पे डिज़ाइन रेडी करेंगे यानी कि जो हम कट लगाएंगे वो यहाँ पे दो इंच के हिसाब से लगाएंगे। और इस तरीके से जो है यहाँ पे जो हमारा गैप रहेगा उसको मैंने इस तरीके से स्ट्रेट कर लिया है। तो ये इतनी चौड़ी पट्टी रहेगी। अब यहाँ पर ना मुझे सर्कल बनाने हैं तो उसके लिए आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, आप मेज़रमेंट के साथ भी कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से ये ढक्कन ले रखा है। तो इस तरीके से मैं जो है यहाँ पे ये तीन सर्कल बना लूँगी। तो यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है सर्कल बना सकते हैं। तो मैंने जो है यहाँ पे तीन सर्कल बनाए हैं। तो आप इनको छोटा भी कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं। तो मैं जो है यहाँ पे ये plazo बना रही थी तो उसके अकॉर्डिंग जो है मैंने इसको सेट रखा है। अगर आप स्लीव्स वगैरह बना रहे हैं तो आप इस डिज़ाइन को छोटा कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने टोटल यहाँ पे तीन सर्कल बनाए थे और उसके बाद जो आगे का फैब्रिक है उसको मैंने सीधा रखा है। अब इस तरीके से हम जो है इन सर्कल को यहाँ पे कट कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने जो है एक पाचे के लिए इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमने इस तरीके से चौकोर फैब्रिक लेना है और इसको हम इसके ऊपर प्रेस से चिपका लेंगे अच्छे से। और ये वाला जो फैब्रिक है यहाँ पर हम इसको फोल्ड कर देंगे। तो ये जो है इस तरीके से हमने इस डिज़ाइन को रेडी कर लिया है फैब्रिक पे। अब जो हमारा pant का बॉटम है उस पर हम इस तरीके से रखेंगे और आप चाहें तो पिनअप कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे ना एक सिलाई लगा लूँगी पूरी सीधी सीधी, ताकि जो यहाँ पे हमारा जो सर्कल बने हुए हैं इसको हम अच्छे से यहाँ पे स्टिच कर पाएँ। तो मैंने जो है इस तरीके से एक सिलाई लगा के इसको पहले अटैच कर लिया है। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे हमने डिज़ाइन रेडी की है, यानी कि जो सर्कल बनाए हैं, अब इस पर हम जो है यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो बहुत ही ध्यान से जो है हमें सिलाई लगानी है ताकि जो हमारे सर्कल बने हुए हैं पूरा उसी शेप में हमारी स्टिच लगे। तो यहाँ पर थोड़ा टाइम लग जाएगा आपको, आ, क्योंकि अगर आप बिगनर्स हैं ना तो थोड़ा बहुत टाइम लगता है डिज़ाइंस में, बट अगर आप स्टिचिंग करते रहते हो तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बट जो डिज़ाइन है वो आपको प्रॉपर इसी तरीके से स्टिच करना है ताकि जो आपका शेप है वो अच्छा आए। तो मैं जो है यहाँ पे यहाँ पे टोटल जो है छः सर्कल बनाए हैं, तो छः सर्कल पे हम जो है सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो सिलाई है उसको पूरा कंप्लीट कर लिया है। सिलाई लगाने के बाद अब जो अंदर का एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम पूरा कट कर लेंगे। केवल हमें जो है यहाँ पे हाफ हाफ इंच जो है फैब्रिक छोड़ देना है ताकि सिलाई ना खुल जाए। तो बाकी पूरा जो फैब्रिक है उसको हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो है सारा फैब्रिक कट कर लिया है। अब इसको हम सीधी तरफ के लिए पलट लेंगे। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से एक एक सर्कल को हम यहाँ पे सीधा करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ जो है आपके ये रेडी हो जाएगी डिज़ाइन। तो यहाँ पर बस आपकी जो सिलाई है वो प्रॉपर लगी होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर डिज़ाइन रेडी हुई थी। तो ये जो है इस तरीके से हमारे सर्कल जो है सारे निकल गए हैं अच्छे से। और ये आप देख सकते हैं, आप इसके ऊपर ना एक बार प्रेस लगा लेंगे तो ये पूरा फिक्स हो जाएगा। एंड इसी तरीके से हमें जो है दूसरे वाले पाचे का भी रेडी करना है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमने इसको सेट कर लिया है। अब जो है हमें पीछे की साइड से इसको स्टिच कर लेना है। तो ये जो है यहाँ पे पट्टी है इसके बिल्कुल किनारे से हम पूरा स्टिच कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे इस डिज़ाइन को रेडी कर लिया है। तो ये जो है इसका पूरा लुक रहेगा। इसी तरीके से हमारा दूसरा वाला पाचा है वो भी यहाँ पे रेडी हो चुका है। दोनों पाचों को हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये जो है हमारा इसका लुक आएगा plazo का। अब जो है हमें यहाँ पे जो है आसन की सिलाई को कंप्लीट करना है। तो आसन से जो है हम दोनों साइड की जो सिलाई है उसको कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से मैंने आसन को बिल्कुल बराबर करके पकड़ा है और यहाँ पर जो है हम इस तरीके से स्टिच को स्टार्ट करेंगे और पूरा बॉटम तक जो स्टिच है हम लगा लेंगे यहाँ पर।
और इसी तरीके से हमें जो है दूसरी वाली साइड जो है उसको भी स्टिच करना है। तो उसके लिए भी मैं यहाँ पे जो हमारा आसन है वहीं से मैं सिलाई को स्टार्ट करूँगी और पूरा नीचे तक जो है लेके जाऊँगी। तो दोनों आसन को स्टिच करने के बाद ये रहेगा हमारे इस प्लाजो का फाइनल लुक। तो इस तरीके से गाइज़ हमारा ये प्लाजो होता है कंप्लीट। आप भी इस तरीके से बहुत ही आसानी से इस Straight plazo pant को बना सकते हैं। तो गाइज़ उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके बाय, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट।